सेवा होती है। इनफैक्ट त्याग तपस्या ही सेवा है। इंस्पिरेशन देना बहुत बड़ी सेवा है। तो उसके लिए बाबा ने विल पावर अठारह तारीख के महावाक्य है। बाबा जब अठारह जनवरी को आए तो विशेष बाबा ने कहा कि एक तो, तो विल करना, बाबा ने भी विल कब किया, किसके आगे विल किया, लायक होता है ना उसके आगे विल करते हैं। और लायक बनने का बहुत अच्छा बाबा ने तरीका बताया, गद्दी नशीन बनना है तो आज्ञाकारी। एक ने कहा, आज्ञाकारी का इक्वेशन फॉर्मूला है, एक ने कहा दूसरे ने माना, इसको कहेंगे ज्ञानी। बहस होती है वो ज्ञानी नहीं है, चाहे कितना भी इंटेलिजेंट है। तो चलो बाबा के सारी प्रेरणाएं भरी आज की Avyakt Murli सुनेंगे। रिवाइज डेट है 18/1/2000, लास्ट टाइम था थर्टी फर्स्ट जनवरी, तो सॉरी थर्टी फर्स्ट दिसंबर था। तो ये न्यू मिलेनियम के समय की मुरली है। आज समर्थ बाप दादा ब्रह्मा बाप समान त्याग तपस्या और सेवा का वाइब्रेशन विश्व में फैलाओ। ब्रह्मा बाप समान त्याग तपस्या और सेवा का वाइब्रेशन विश्व में फैलाओ। आज समर्थ बाप दादा अपने समर्थ बच्चों को देख रहे थे। आज का दिन स्मृति दिवस को हम क्या कहते हैं, कितने सारे नाम है स्मृति दिवस के। अठारह जनवरी के समर्थी दिवस, स्मृति दिवस, अव्यक्त दिवस, हम्म, यही मेन तो ये तीन नाम है।
आज दिवस।
तो आज का दिन स्मृति दिवस तो समर्थ दिवस है। देखो, स्मृति समर्थी दिलाए, स्मृति दर्द नहीं दे। कोई आत्मा शरीर छोड़े उस दिन को जब याद करते हैं, अगर दर्द आता है तो वो पावरफुल आत्मा नहीं थी, लेकिन शक्ति आए, इसको कहेंगे पावरफुल। प्रेरणा मिले, इसको कहेंगे वो आत्मा की पावर। तो स्मृति दिवस और समर्थ दिवस, आज का दिन बच्चों को सर्व शक्तियां विल में देने का दिवस है। दुनिया में अनेक प्रकार की विल होती है, लेकिन ब्रह्मा बाप ने बाप से प्राप्त हुई सर्व शक्तियों की विल बच्चों को की।
ऐसी अलौकिक विल और कोई कर भी नहीं सकता। बाबा ने पूरी शक्ति अपनी हाथ में हाथ दादी को दिया था। तो बाबा कहते ऐसी अलौकिक विल और कोई कर भी नहीं सकता। बाप ने ब्रह्मा बाप को साकार में निमित्त बनाया और ब्रह्मा बाप ने बच्चों को निमित्त भव का वरदान दे विल किया। यह विल बच्चों में सहज पावर्स की, शक्तियों की अनुभूति कराती रहती है। बाबा ने जो शक्तियों की विल की, बाबा दृष्टि देते देते लास्ट में सबको दृष्टि, इवन क्लास में भी जब गए गुड नाइट किया तो शक्ति दी, तो शक्तियों की विल करके गए। तो बाबा कहते यह विल बच्चों में, तो यह एक है, यह विल बच्चों में सहज पावर्स की अनुभूति कराती है। एक है अपने पुरुषार्थ की पावर्स और यह है परमात्मा विल द्वारा प्राप्तियों की पावर्स की प्राप्ति। यह प्रभु देन है, यह प्रभु वरदान चला रहा है। वरदान मतलब किसको हम कहते हैं वरदान? वरदान मतलब मेहनत नहीं, पूरा है ही हुआ पड़ा है। वरदान में पुरुषार्थ की मेहनत नहीं होती, लेकिन सहज और स्वतः निमित्त बनाकर चलाते रहते हैं। सामने थोड़े से रहे, लेकिन बाबा ने बच्चों को पावर्स दी, तो जो सामने थे उनको दी, क्योंकि गुड नाइट भी कहा तो जो भी सामने थे वो तो थोड़े ही थे। तो बाबा कहते सामने थोड़े से रहे, लेकिन बाप दादा द्वारा विशेष ब्रह्मा बाप द्वारा विशेष बच्चों को ये विल प्राप्त हुई। और बाप दादा ने देखा भी, जिन बच्चों को बाप ने विल किया कि उन सभी बच्चों ने, बाबा ने किन को विल किया था शुरू में? बाबा ने तो विल किया ना, मतलब सामने सब दादी आई थी, तो आदि रत्नों ने, उन सभी बच्चों ने, मतलब आदि रत्नों ने और सेवा के निमित्त बच्चों ने उस प्राप्त विल को अच्छी तरह से कार्य में लगाया।
और उस विल के कारण आज ये ब्राह्मण परिवार दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जाता है। दादी जानकी को एक बार पूछा गया कि दादी आ तो उस समय भी दो तीन रही थी, तो बोला उसके बाद कैसे यज्ञ चलेगा? तो दादी ने बहुत अच्छा जवाब दिया कि जो भी श्रीमत पर बहुत समय से श्रीमत पर चले हुए हैं उन आत्माओं से यज्ञ चलाए चलेगा। मतलब इतना एम्बॉडीमेंट जो बन गया है। तो बाबा कहते हैं कि उस विल के कारण आज ये ब्राह्मण परिवार दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जाता है। बच्चों की विशेषता के कारण ये वृद्धि होनी थी और हो रही है। बाप दादा ने देखा कि निमित्त बने हुए और साथ देने वाले दोनों प्रकार के बच्चों की दो विशेषताएं बहुत अच्छी रही। पहली विशेषता, चाहे स्थापना के आदि रतन चाहे सेवा के रतन, दोनों में संगठन की यूनिटी बहुत बहुत अच्छी रही। स्थापना के आदि रतन दादिया जब स्थापना के समय जो आए थे, और सेवा के आदि रतन हम्म सेवा के आदि रतन कौन है? बोलो दीप, दीपिका बहन। सेवा के आदि रतन
जगदीश भाई थे, ये सब अ, जगदीश भाई
जो यज्ञ की शुरुआत में आए।
बाबा बाबा जब अव्यक्त अव्यक्त हो गए थे।
हम्म नहीं नहीं, सेवा के आदि रतन वो तो पता है।
जैसे जगदीश भाई लोग थे और अपने जो सेवा को बढ़ाए फिर आगे।
दादी प्रकाश।
हाँ राइट बोला, लेकिन मतलब उसका नेम तो ठीक है, एक दो नाम है, लेकिन उसकी वो डेफिनेशन क्या है सेवा के आदि रतन? बोलो सुनीता बहन। सेवा के आदि रतन सुलभा बहन, दीक्षा बहन, सेवा के आदि रतन।
जो अपने चेहरे और चलन से बाबा को प्रत्यक्ष किए, जैसे श्रीमत पर फुल फॉलो करे।
दीक्षा बहन।
जिन्होंने अपना हड्डी हड्डी सफल कर दिया।
<laughs>
ब्रह्मा बाप है। आदि रतन, आदि रतन बोले सेवा।
देखो, स्थापना के आदि रतन दादिया, जो स्थाप आदि मतलब स्टार्टिंग से, दादियों के साथ ही यज्ञ की स्थापना हुई, यज्ञ की स्थापना। और जब दादिया सेवा पे निकली जहां जहां, उस समय जो आत्माएं निकली उसको कहेंगे सेवा के आदि रतन। तो जैसे जगदीश भाई है, मोहिनी बहन है, ये सब आज जो हमारे फुल सीनियर्स है पूरी, हम्म, तो वो सब भाई साहब है, आशा बहन, मतलब ये सब सेवा के आदि रतन, गीता बहन जी है, तो वो स्थापना के आदि रतन, ये सेवा के आदि रतन। तो दादी जहाँ, दादियां जहां जहां गई, पटना में गई, बिहार में गई, कलकत्ता गई, लखनऊ गई, कानपुर गई, उस समय,
बेंगलोर भी कुछ
उस समय के जो आदि रतन उसको बाबा कहते सेवा के आदि रतन। तो पहली विशेषता, चाहे स्थापना के आदि रतन चाहे सेवा के रतन, दोनों में संगठन की यूनिटी बहुत बहुत अच्छी रही। किसी ने भी क्यों, क्या, कैसे, ये संकल्प मात्र भी नहीं रहा। यूनिटी कब होती है? No argument. दूसरी विशेषता, तो क्यों यूनिटी के लिए चाहिए, क्यों, क्या, कैसे, ये क्वेश्चन नहीं, कुछ भी नहीं। दूसरी विशेषता, एक ने कहा दूसरे ने माना।
दूसरे ने मांगे।
सिंपल, देखो बाबा का फॉर्मूला इस पे चलता है। गोपी बहन एक अपना अनुभव सुनाती है कि उसको लैपटॉप खराब हो गया था, तो लेना था, संकल्प था, तो लौकिक भाई ने कहा कि मैं दे दूंगा, मतलब तुमको जो चॉइस है। तो वो अ, फिर सोचा कि ठीक है, तो देखा था कि कोई वो एप्पल का मैक का लैपटॉप ना बहुत अल्ट लाइट होता है, तो सोचा कि वही लेंगे। तो फिर वो आईटी टीम होती है ना वहाँ सब सेंटर पे, तो उनसे, तो उन्होंने बोला कि ये वाला जो है ना मॉडल हम सपोर्ट नहीं करते यहाँ यज्ञ में। तो अब वो सोचा था तो चलो फिर ठीक है, यज्ञ में नहीं चलता है तो दूसरा, अब दूसरा भी कर लिया, आ, सोच लिया। अब फिर वहाँ अगर फाइनल कर लिया, उसके बाद आ, तीन पेज का कुछ फॉर्म भरना होता है। बोला वो फॉर्म भरो। सेंटर पे रहने वालों के मैं तरीके बताती हूँ आपको, खर्चा कैसे चलता है। वो फॉर्म भरो। अच्छा, वो पूरा फॉर्म, क्योंकि 500 के ऊपर कुछ भी आपको खर्चा करना है तो ये पूरा यज्ञ से है।
अब जब फॉर्म भर दिया, फिर फॉर्म जाता है अप्रूवल के लिए निमित्त के पास। तो उस समय फिर दादी आई हुई थी दो हफ्ते के लिए वहां लंदन। तो वो जयंती बहन ने बाद में जब दादी आई, बस बैठी थी, फिर बुलाया कि दादी आपको बुला रही है। तो कहा कि ये फिर फॉर्म आया, फिर दाद मतलब इतना सा एक <laughs> लैपटॉप की बात थी। अच्छा, फिर दादी ने कहा कि आ, क्या है? बोला दादी ऐसे ऐसे है, ये है। बोला अच्छा ऐसा क्यों चाहिए, कि, कितना जरूरी है, क्या है? अब अंदर तो संकल्प चलता है ना, इंटेलिजेंट होते हैं तो क्या संकल्प चल सकता है? बोलो मेधा बहन। अरे भाई दे रहा है, मतलब यज्ञ को क्या प्रॉब्लम है? पर इतना दादी ने पूरा क्वेश्चन कर कुरा के उसने कहा कि मेरा पूरा मोह यहाँ से चला गया <laughs> उससे, लैपटॉप से। और उसके बाद वैसा ही आया, लेकिन एकदम कंप्लीट डायरेक्शन के अकॉर्डिंग, कंप्लीट जैसे यज्ञ से आया है ट्रस्टियों में। और कहा कि वो लैपटॉप आज तक कभी गुम नहीं होता, पर्स चला जाता है लेकिन लैपटॉप कभी नहीं जाता। <laughs> क्या क्या चाहिए था? मेरापन, ये वाला फीलिंग मेरे फादर ने दिया। ये मोह अगर चीजों के साथ अटैच्ड है तो यज्ञ में नहीं चल सकते। तो बाबा ने कहा, हम्म हम्म हाँ, ऐसे नहीं चीजें मिलती है। तो किसी ने भी क्यों, क्या, कैसे, यह संकल्प, ये नेचर, बुद्धि को कंप्लीट समर्पित करना, ये है यज्ञ में चलना। ये संकल्प मात्र भी नहीं रहा। और दूसरी विशेषता, एक ने कहा दूसरे ने माना। यह एक्स्ट्रा पावर्स के विल के वायुमंडल में विशेषता रही। वो वो जो यज्ञ से चीज आएगी भी ना, यज्ञ हो या चाहे घर में भी यूज करना हो, इतनी एनर्जी उस चीजों में देनी चाहिए। जब वो श्रीमत के अकॉर्डिंग होती है तो वो सेफ होती है। तो वो चीज आएगी भी ना, वो कभी गुम ही नहीं, वो अपनी रहेगी, सेफ रहेगी। तो ये एक्स्ट्रा पावर्स के विल के वायुमंडल में विशेषता रही। इसलिए सर्व निमित्त बनी हुई आत्माओं को बाबा बाबा ही दिखाई देता रहा।
बाप दादा ऐसे समय पर निमित्त बने हुए बच्चों को दिल से प्यार दे रहे हैं। बाप की कमाल तो है ही, लेकिन बच्चों की कमाल भी कम नहीं है। और उस समय का संगठन, यूनिटी, हम सब एक है, वही आज भी सेवा को बढ़ा रही है। क्यों? हम सब एक है, ये संकल्प है ना। कभी भी कोई दूसरे की बातों में आना मतलब डिसयूनिटी अंदर से, क्योंकि डिसरिस्पेक्ट शुरू होगा, डिसयूनिटी हो जाएगी। तो बाबा कहते क्यों बढ़ा रही है? क्योंकि निमित्त बनी हुई आत्माओं का फाउंडेशन पक्का रहा। तो बाप दादा भी आज के दिन बच्चों की कमाल को गा रहे थे। बच्चों ने चारों ओर से प्यार की मालाएं पहनाई और बाप ने बच्चों की कमाल के गुणगान किए। अठारह जनवरी है ना, फूलों से श्रृंगार करते बाबा को चारों तरफ से। इतना समय चलना है ये सोचा था दो हजार सिक्सटी नाइन। क्यों? आज हम लोग को तो लगता है क्या है दो हजार, मतलब इतना समय चल लिया। बाबा हमेशा सबको कहता था कि अगली दिवाली नहीं देखेंगे। ये इस स्टाइल से दादिया पली कि बस ये लास्ट है दिवाली। तो बाबा कहते हैं इतना समय चलना था ये सोचा था, कितना समय हो गया। सभी के मुख से दिल से यही निकलता है अब चलना है, अब चलना है। लेकिन बाप दादा जानते थे कि अभी अव्यक्त रूप की सेवा, रूप की सेवा होनी है। अव्यक्त रूप की सेवा पुराने बताए। अव्यक्त रूप की सेवा क्या है? साकार रूप की सेवा और अव्यक्त रूप की सेवा। बोलो सुमन बहन,
अव्यक्त सेवा मतलब मनसा सेवा।
सुमन बहन, अव्यक्त रूप की सेवा। हम्म हम्म बाबा के अव्यक्त होने के बाद जो बाबा ने अव्यक्त रूप से सेवा की, सेवा बाबा ही करा रहा है। तो साकार की सेवा जब साकार में थे, अव्यक्ति से, ये सब टर्मिनोलॉजी है बाबा के यज्ञ की। तो बाबा कह रहे हैं कि बच्चों ने तो साकार में इतना, सॉरी, अव्यक्त रूप की सेवा होनी है। साकार में इतना बड़ा हॉल बनाया था, पच्चीस हजार वाला डायमंड हॉल। बाबा के अति लाडले डबल विदेशी आए थे साकार में। बाबा कह रहे विनाश होना है। दादियों ने फिर कुछ सोचा नहीं कि अरे बाबा तो कह रहे नौ लाख आएंगे, सबको संदेश मिलेगा, ये तो मिला ही नहीं, थोड़ी अभी विनाश होगा। नहीं, बाबा ने कहा है ना विनाश होना है, होगा।
तो इसलिए फास्ट संपूर्ण हो रहे हैं ना, हो गए थे दादियां। तो बाबा कहते हैं, अच्छा बाबा कहती लाडले डबल विदेशी आए थे उस समय साकार में, तो डबल विदेशियों का अव्यक्त पालना द्वारा अव्यक्त जन, अलौकिक जन्म होना ही था। इतने सब बच्चों को आना ही था, एक भी विदेश के सेंटर, विदेश का सेंटर नहीं था। और बाबा कभी विदेश गया नहीं, खाली नेपाल तक गए बाबा। लंदन जाने का था शायद एक ही बार, पर वो हुआ नहीं, गया ही नहीं। और अव्यक्त होने के बाद सारे विदेश में जितने भी सेंटर्स ओपन है सबको अव्यक्त बाबा का साक्षात्कार किसी न किसी वे से हुआ। वहां जाओ, वहां जाओ, बाबा आके। तो डबल विदेशियों को नशा है कि हम अव्यक्त पालना के पात्र हैं। ब्रह्मा बाबा का त्याग ड्रामा में विशेष नोंदा हुआ है। आदि से ब्रह्मा बाप का त्याग और आप बच्चों का भाग्य नोंदा हुआ है। सबसे नंबर वन त्याग का एग्जाम्पल ब्रह्मा बाप बना। त्याग किसको कहा जाता है? जो कुछ, जो सब कुछ प्राप्त, त्याग की डेफिनेशन किसको है, क्या होगी, क्या कहा जाएगा? चलो पहले मंथन करें। त्याग किसे कहा जाता है? हाँ, जो सब कुछ प्राप्त होते हुए त्याग करे। मेरे पास सब कुछ है, मैं ड्रेस इतना ज्यादा खरीद सकती हूँ, सब कुछ, लेकिन फिर भी त्याग करे, उतना नहीं खरीदे, उतने उसमें जाए नहीं, कर सकते लेकिन नहीं कर रहे। तो बाबा कह रहे हैं तो आदि से तो सबसे नंबर वन त्याग ब्रह्मा बाप का बना, जो कुछ सब कुछ प्राप्त होते हुए त्याग करे। समय अनुसार, समस्याओं के अनुसार त्याग श्रेष्ठ त्याग नहीं है। ये समय ऐसा है तो चलो छोड़ो, हाँ मजबूरी है, हम्म, इस मेरा समय ऐसा चल रहा है, चलो इसलिए मैंने ये, ये त्याग कर लिया, या समस्या ऐसी आ गई अब तो छोड़ो बाबा को याद करो, वो त्याग नहीं है। शुरू से ही देखो, त-, श्रेष्ठ त्याग नहीं है, त्याग तो है फिर भी शुरू से ही देखो, तन मन धन संबंध सर्व प्राप्ति होते हुए त्याग किया, शरीर का भी त्याग किया, सब साधन होते हुए स्वयं पुराने में ही रहे।
सब जो बच्चे हॉल में, सीमेंट के घर में, बाबा झोपड़ी में रहे। साधनों का आरंभ हो गया था, होते हुए भी क्या कहेंगे, होते हुए भी साधना में अटल रहे। ये ब्रह्मा की तपस्या आप सब बच्चों का भाग्य बना कर गई। एक का त्याग, दूसरे का भाग्य। ड्रामानुसार ऐसे त्याग का एग्जाम्पल रूप में ब्रह्मा ही बना और इसी त्याग ने संकल्प शक्ति की सेवा का विशेष पार्ट बनाया। त्याग से जो आत्मा में शक्ति आई, वो एक आत्मा बाबा साकार में भी और अव्यक्त में भी बाबा का संकल्प सिद्ध, तो संकल्प शक्ति की सेवा का विशेष पार्ट बनाया। जो नए नए बच्चे संकल्प शक्ति से फास्ट वृद्धि को प्राप्त कर रहे हैं। अव्यक्त पालना का मतलब है क्या है दूसरा? संकल्पों, संकल्प शक्ति से रचना। बाबा ने जहां जहां सेवा के लिए संकल्प किया वहां देवता पैदा हो गए, देवताओं का जन्म हुआ। तो सुना ब्रह्मा के त्याग की कहानी। पहला त्याग, फर्स्ट पॉइंट, सब कुछ प्राप्त होते हुए भी त्याग। हम कर सकते हैं इतना खर्चा, पर नहीं करेंगे। दूसरा, पुराने साधनों का आरंभ हो गया था लेकिन साधना में अटल रहे,
सब साधन होते हुए भी हम्म पुराने साधन में।
फिर भी साधना, हम्म, जो मेरी तपस्या है, साधना है, वो नहीं छोड़ता। और तीसरा, फिर वो संकल्प शक्ति, हम्म, ऐसा त्याग ने संकल्प शक्ति से जन्म दिया। ब्रह्मा की तपस्या का फल आप बच्चों को मिल रहा है। तपस्या का प्रभाव इस मधुबन भूमि में समाया हुआ है। साथ में बच्चे भी है, बच्चों की भी तपस्या है, लेकिन निमित्त तो ब्रह्मा बाप ही कहेंगे। जो भी मधुबन तपस्वी भूमि में आते हैं तो ब्राह्मण बच्चे भी अनुभव करते हैं कि यहाँ का वायुमंडल, यहाँ के वाइब्रेशन सहज योगी बना देते हैं। योग लगाने की मेहनत नहीं, सहज लग जाता है। और कैसी भी आत्माएं आती है वह कुछ न कुछ अनुभव करके ही जाती है। ज्ञान को नहीं भी समझते, ये तो है ना सबको मधुबन का अनुभव।
हाँ या ना? जो नहीं है वो अभी जाएंगे, <laughs> फिर अनुभव कर लेना, है ना? कि ऑटोमेटिक योग लगता है, ऑटोमेटिक सेवा त्याग तपस्या के संकल्प चलते हैं। तो योग लगाने की मेहनत नहीं है, सहज लग जाता है। मधुबन भी, बाबा के घर भी एक भाई आता है, उसको नींद नहीं आती, बोला कितने सालों से नींद ही नहीं लिया, कोर्स कर रहे हैं। तो उस दिन ये कमेंट्री करा रही थी और अच्छ-, अच्छे से उबासी आ रही थी, मतलब ये अचीवमेंट है। <laughs> तो यही कहा कि ये तो मुझे कमेंट्री चाहिए, मुझे आज तक नींद नहीं आई। वाइब्रेशन, कुछ शब्दों में वाइब्रेशन का असर। तो बाबा कहते हैं जो, जो वो आई इसलिए कि मुझे नींद चाहिए। हमने कहा ये तो बहुत अच्छा अचीवमेंट है यहाँ तक। तो योग लगाने की भी मेहनत नहीं, सहज लग जाता है। और कैसी भी आत्माएं आती वह कुछ न कुछ अनुभव करके ही जाती है। ज्ञान को नहीं भी समझते लेकिन अलौकिक प्यार और शांति का अनुभव करके ही जाते हैं, कुछ न कुछ। और क्या होता है वहां मधुबन अनुभव करके जाता है। दूसरा, कुछ न कुछ परिवर्तन करने का संकल्प करके ही जाते हैं। इसलिए 3 दिन 4 दिन खिलाने के बाद, आजकल तो वो दादी नहीं है, नहीं तो ये हमारा नियम होता था, 4 दिन प्रोग्राम होता था वहां ज्ञान सरोवर या, अ, शिविर का, चौथे दिन दादी मिलती थी, बड़ी दादी, ओम शांति भवन में सब इकट्ठा, और फिर सारे प्रोमिसेस करा लेती थी। हम्म, सफेद आलू नहीं खाना, हम्म, पवित्र, पूरे ब्राह्मण डॉक्टर्स के पूरे भरी सभा के बीच में दादी ने कहा कौन अब से पवित्र रहेगा, हाथ उठाओ। <laughs> जुडिशरी में बोला कि कौन झूठ नहीं बोले। हम्म, ये भी है। तो बाबा दादी कराती थी, ठीक है ना गुलाब भाई, याद है कैसे बा-, पूरी भरी सभा के बीच में और सब लोग अच्छे से।
दीदी दीदी सफेद आलू क्या हुआ? सफेद आलू नहीं खाना?
हाँ, पूछो, अभी तक नहीं पता चला
बताओ।
क्या है सफेद आलू?
नहीं।
अंडा अंडा।
सफेद आलू,
अच्छा।
अंडा अंडा अंडा, एग एग।
ओके ओके।
ठीक है। <laughs>
ठीक है। <laughs>
तो बाबा के तो, तो कुछ न कुछ परिवर्तन करने का संकल्प करके ही जाते हैं।
यह है ब्रह्मा और ब्राह्मण बच्चों की तपस्या का प्रभाव। साथ में सेवा की विधि, भिन्न भिन्न प्रकार की सेवा बच्चों से प्रैक्टिकल में करा के दिखाई, उसी विधियों को अभी विस्तार में ला रहे हैं। तो जैसे ब्रह्मा बाप के त्याग, तपस्या, सेवा का फल आप सब बच्चों को मिल रहा है, ऐसे हर एक बच्चा अपने त्याग और त्याग, तपस्या और सेवा का वाइब्रेशन विश्व में फैला है। मेरे पास सब कुछ त्याग, लेकिन साधना, लेकिन फिर भी त्याग, बहुत कुछ खर्चा कर सकते फिर भी त्याग, ये है त्याग। तो जैसे साइंस का बल अपने अपना प्रभाव प्रत्यक्ष रूप में दिखा रहा है, ऐसे साइंस की भी रचता साइलेंस बल है। साइलेंस बल को अभी प्रत्यक्ष दिखाने का समय है। साइलेंस बल का वाइब्रेशन तीव्र गति से फैलाने का साधन है मन बुद्धि की एकाग्रता। ये एकाग्रता का अभ्यास बढ़ना चाहिए। साइलेंस बल का तीव्र गति से वाइब्रेशन तीव्र गति से फैलाने का साधन। एकाग्रता की शक्तियों द्वारा ही वायुमंडल बना सकते हैं। हलचल के कारण पावरफुल वाइब्रेशन बन नहीं पाता। साइलेंस बल मतलब एकाग्रता। एक है ऑफकोर्स सब योग में जो हम एकाग्रता का अभ्यास करते हैं, लेकिन कोई भी संकल्प ले लिया ना, सब कंप्लीट निश्चय उस संकल्प पर एकाग्रता, पता नहीं होगा नहीं होगा, तो हलचल के कारण पावरफुल वाइब्रेशन नहीं हो सकता। बाप दादा आज देख रहे थे कि एकाग्रता की शक्ति अभी ज्यादा चाहिए। सभी बच्चों का एक ही दृढ़ संकल्प हो कि अभी अपने भाई बहनों के दुख की घटनाएं परिवर्तन हो जाए, दिल से रहम इमर्ज हो। क्या जब साइंस की शक्ति, क्या जब साइंस की शक्ति हलचल मचा सकती है, तो इतने सभी ब्राह्मणों के साइलेंस की शक्ति रहम दिल भावना द्वारा व संकल्प द्वारा हलचल को परिवर्तन नहीं कर सकती? साइलेंस की शक्ति, क्योंकि साइंस की शक्ति अगर हलचल कर सकती है तो हम सब अगर एक ही संकल्प करें रहम की भावना, तो उससे क्या उसमें परिवर्तन नहीं ला सकती आत्मा में? जब करना ही है, होना ही है, तो इस बात पर विशेष अटेंशन दो।
जब आप ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर के बच्चे हैं, आपकी ही तो सभी बिरादरी है ना, शाखाएं है, परिवार है, आप ही भक्तों के इष्ट देव हो। यह नशा है कि हम ही इष्ट देव है? हम्म, नहीं नहीं भाई, क्या कहें मनीष भाई, इष्ट देव देवी, देवी देवता, और हर घर में नहीं एक इष्ट होता है, चाहे कोई कितना भी माने, वो कहते हैं मेरा तो ना श्री कृष्ण है, मुझे श्री कृष्ण से प्यार है। किसी के राम इष्ट होते हैं, तो कितनी भी महिमा श्री कृष्ण की कर ले, मतलब प्यार बहुत है, पर इष्ट मेरा राम ही रहेगा, मेरा पूरा समर्पण उस एक के प्रति रहेगा। इष्ट इसको कहेंगे इष्ट। तो देवी देवता बनना और इष्ट देव देवी, तो सारे इष्ट बनेंगे, जो भी देवी देवता बनेंगे वो सारे इष्ट बनेंगे। जो स्टार्टिंग वाले बनेंगे वो इष्ट। <laughs>
बुरी धारणाओं पर चलेंगे वही बन पाएंगे।
तो देवी देवता क्या है बनेंगे, वो तो धारणाओं पे चलेंगे, वो तो देवी देवता कहलाएंगे ना। हम्म, देवी देवता सारे बनेंगे, इष्ट सारे बनेंगे। पुराने क्या कहते मेधाबन इष्ट। हम्म,
बनेंगे, फॉलो उनकी फॉलोइंग होगी ना। हम्म।
देवी देवता सब बनेंगे। इष्ट मतलब वो कंप्लीटली वो भगत उसके प्रति। इसलिए इष्ट में कौन आते ज्यादातर? श्री कृष्ण है, श्री राम है, जैसे कोई पर्टिकुलर देवी देवता है, मैं हनुमान जी को मानती हूँ, गायत्री देवी को मानती हूँ, बस गिनती के वो सारे नहीं है। हम्म, मतलब वो, वो जैसे वो इष्ट देव है उसके, तो कुल देवी नहीं, वो कुल देवी है। इष्ट बहुत बहुत इंडिपेंडेंट डिसीजन है, वॉलंटरी है। चाहे वो घर में सब लोग श्री कृष्ण को माने, लेकिन मेरा राम इष्ट है। हाँ हाँ हाँ, ऐसे हो सकता है।
तो दीदी जो तैतीस करोड़ देवी देवता बनेंगे वो किसी ना किसी के तो होंगे ना, कोई ना कोई का तो।
नहीं वैसे मानेंगे, अब देख कई है ना, सबको मानते हैं, लेकिन मेरा पूरा अपनापन वो एक के प्रति होता है, कोई एक पर्टिकुलर, कोई गायत्री देवी हो, कोई तो ऐसे जो इस तरह की समर्पण भाव वाले इष्ट, तो ऐसे होते हैं।
हाँ जी। जी।
जैसे हमारा श्री कृष्ण इष्ट था, तो हमारे कांता बहन है, घर में श्री कृष्ण की पूजा होती थी, पर राम इष्ट है, उसके राम ही थे, राम ही है, वही है मेरा सब कुछ। किसी के शिव होते हैं, ऐसा होता है, इष्ट एक ही होता है। इसलिए बाबा कहते इष्ट देवी महसूस करते हो, ये ये लेवल तक आना है, क्योंकि वो आत्मा संगम युग में भी इतनी समर्पण बुद्धि होगी, तब लोग भगवत उनके प्रति समर्पित भाव रखेंगे ना। तो बाबा कह रहे हैं, हे इष्ट देव, आप सिर्फ सुन रहे हो, आप ही तो भक्तों के इष्ट देव हो ना। ये नशा है कि हम ही इष्ट देव है, तो भक्त चिल्ला रहे हैं, आप सुन रहे हो, वो पुकार रहे हैं हे इष्ट देव, आप सिर्फ सुन रहे हो, उन्हों को रेस्पॉन्ड नहीं करते हो। तो बाप दादा कहते हे भक्तों के इष्ट देव, अभी पुकार सुनो, सिर्फ सुनो नहीं, क्या करना है? सुना सभी ने, सिर्फ सुनो नहीं, क्या रिस्पॉन्ड देंगे? परिवर्तन का वायुमंडल बनाओ। आपका रिस्पॉन्ड उन्हों को नहीं मिलता है ना, वो इतना चिल्लाते हैं, पहुंचता ही नहीं है, तो वह भी अलबेले हो जाते हैं। एग्जैक्टली, हाँ, वायुमंडल तो यहीं यहाँ बनना है ना। चिल्लाते हो फिर वो चिल्लाते हैं, फिर चुप हो जाते हैं। ब्रह्मा बाप के हर कार्य के उत्साह को तो देखा ही है, जैसे शुरू में उमंग था, चाबी चाहिए, अभी भी ब्रह्मा बाप यही शिव बाप से कहते हैं, अभी घर के दरवाजे की चाबी दो। चाबी कौन सी चाहिए ब्रह्मा बाबा को? कौन सा?
ज्ञान ज्ञान की ज्ञान की
स्वर्ग की गेट खोलने का
ज्ञान की
घर के दरवाजे की चाबी कौन सी चाबी है बोलो? बोलो मनोज भाई।
स्वर्ग का।
स्वर्ग जाने की।
ज्ञान की।
परम धाम की।
हाँ, परम धाम के गेट खोलने की चाबी वो बंद करके रखा है बाबा ने, अभी तक किसी ब्रह्मा बाबा के लिए भी नहीं खोला है।
हम्म।
क्या क्राइटेरिया है परम धाम के गेट की चाबी की? सबको संदेश मिल जाए और तुम ब्राह्मण बच्चे तैयार हो जाए, तो परम धाम का गेट खुलेगा ऊपर। अभी वतन में है बाबा, तो बाबा कहते हैं अभी घर के दरवाजे की चाबी दो, लेकिन साथ जाने वाले भी तो तैयार हो। बाबा अकेला आपके लिए नहीं, ब्रह्मा बाबा के लिए नहीं खोलेगा, अकेला क्या करेगा? तो अभी साथ जाना है ना या पीछे पीछे जाना है?
साथ जाना है ना, तो ब्रह्मा बाप कहते हैं कि बच्चों से पूछो, अगर बाप चाबी दे दे, बाप ब्रह्मा बाबा पूछ रहे हैं, बोल दिया शिव बाबा को कि ये मैसेज दो बच्चों को कि अगर बाप चाबी दे दे, आप एवर रेडी हो? <laughs> एवर रेडी हो या रेडी हो, फर्क है ना एवर रेडी में और रेडी में। <laughs> त्याग, तपस्या, सेवा तीनों ही पेपर तैयार हो गए हैं। त्याग, तपस्या, सेवा। हम्म, त्याग भी की, तपस्या भी की, लेकिन सेवा नहीं की तो भी फायदा नहीं। त्याग तपस्या को इन्वेस्ट तो करो, जो त्याग मैंने किया उसको इन्वेस्ट करो, सेवा में यूज करो। ब्रह्मा बाप मुस्कुराते हैं कि प्यार के आंसू बहुत बता बहाते हैं, और ब्रह्मा बाप वह आंसू मोती समान दिल में समाते हैं। लेकिन एक संकल्प जरूर चलता है कि सब एवर रेडी कब बनेंगे, डेट दे देवे। आप कहेंगे हम तो एवर रेडी है। एवर रेडी के लिए क्या क्राइटेरिया चाहिए? एवर रेडी कोई भी चीज के लिए एवर रेडी चाहिए। हाँ, तो उसके लिए क्या मेथड, क्या लाइफस्टाइल चाहिए एवर रेडी वाली? ऑलवेज समेटा हुआ बिस्तर, वो बोरा बिस्तर तैयार। तो जो मेरी लास्ट पैकिंग होनी चाहिए वो ऑलवेज पैक्ड ही रहे। तो जो बुद्धि में वो पैकिंग होनी चाहिए वो पहले से, अभी से, अभी भी आई एम रेडी बाबा। हाँ, तो बाबा पूछ रहे हैं कि एवर रेडी कब बनेंगे, डेट दे देवे। कोई बात नहीं बाबा, रेडी हूँ, मुझे कहीं किस कोई खींच नहीं रहा है, कोई रस्सी कहीं बंधी हुई नहीं है। आप कहेंगे हम तो एवर रेडी है, लेकिन आपके जो साथी है, हाँ, अच्छा, उन्हें भी तो बनाओ, या उनको छोड़कर चल पड़ेंगे। सुना बाबा ने? हाँ हाँ, पर वो तैयार नहीं हो तो इसका मतलब मैं भी बैठी नहीं रहूं, दोनों बात है। तैयार भी करो, पर तैयार वही कर सकता है जो खुद तैयार होगा ना। अच्छा बताओ तुमको क्या मदद चाहिए, मेरी पैकिंग हो चुकी है। <laughs> अ, अ, मतलब इन अ वे अपनी पैकिंग रेडी चाहिए। तो आप कहेंगे हम तो एवर रेडी है, आप कहेंगे ब्रह्मा बाप भी तो चला गया ना, लेकिन उनको तो ये रचना रचनी थी, फास्ट वृद्धि की जिम्मेवारी थी, तो सभी एवर रेडी है, एक नहीं सभी को साथ ले जाना है ना, या अकेले अकेले जाएंगे? तो सभी एवर रेडी है या हो जाएंगे? बोलो, है या हो जाएंगे?
है।
हो जाएंगे। तो अच्छा, अभी आगे के क्वेश्चन है, हो जाएंगे वाले कितने हैं? अच्छा है वाले, अच्छा हो जाएंगे। चलो आज की मुरली से तो हो जाएंगे ना। देख किसी ने हाथ नहीं उठाया, अव्यक्त फरिश्तों ने, हो जाएंगे। अच्छा ठीक है,
ऑलरेडी हैं, इसलिए हाथ नहीं उठाया।
अच्छा है। <laughs> अच्छा है की कैटेगरी में है। अच्छा बाबा देखो क्या, कम से कम बोलो, कम से कम 9 लाख तो साथ जाए, नहीं तो राज्य किस पर कर, करेंगे? अपने ऊपर राज्य करेंगे क्या? तो ब्रह्मा बाप की यही सभी बच्चों के प्रति शुभ कामना है कि एवर रेडी बनो और एवर रेडी बनाओ, उसको भी हेल्प करो डिटैच होने में अपनी तरह। आज वतन में भी सभी विशेष आदि रतन और सेवा के आदि रतन इमर्ज हुए। आदि रतन दादिया और सेवा के आदि रतन, जैसे ये सब सीनियर्स हैं। एडवांस पार्टी कहती है हम तो तैयार हैं। किस बात के लिए तैयार है? वह कहते हैं कि हम प्रत्यक्षता का नगाड़ा बजाए तो हम सभी प्रत्यक्ष होकर नई सृष्टि की रचना के निमित्त बनेंगे। एडवांस पार्टी समझा कौन क्या करना है उनको, किसके लिए तैयार है? हम्म, हम्म, मतलब नई सृष्टि की रचना के निमित्त वो बनेंगे ना, देवी देवताओं के पेरेंट्स। तो लेकिन उसके लिए वो तैयार है, वो पूरा जो भी चाहिए उसके लिए, सिस्टम के लिए वो तैयार है, लेकिन उसके लिए हमारी क्या तैयारी चाहिए? नहीं, ताली तो आपको बजाना है ना, फिर तो पर्दा खुलेगा। पर्दा अंदर वाले रेडी है पर्दा खोलने के बाद, पर ताली बजाई नहीं तो, तो प्रत्यक्षता का नगाड़ा बजाए तो हम सभी प्रत्यक्ष होकर नई सृष्टि की रचना के निमित्त बनेंगे। हम तो आह्वान कर रहे हैं कि नई सृष्टि की रचना करने वाले आवे। अभी काम सारा आपके ऊपर है, हम्म, जो ताली बजाने वाले हैं उसके ऊपर है।
तो अभी नगाड़ा बजाओ, क्या ब-, नगाड़ा बजाओ, सुना? एक के है, एक ही है, आ गया, एक है वो तो चलो भक्ति में भी मानते हैं, आ गया, आ गया का नगाड़ा बजाओ, भगवान आ चुका है।
भगवान आ चुके।
नगाड़ा बजाने आता है ना, बजाना तो है ना। अभी ब्रह्मा बाप कहते हैं अब डेट ले आओ। आप लोग भी कहते हैं ना कि डेट के बिना काम नहीं होता है। वो स्पीड आती कब है? हाँ? <laughs> पैकिंग भी कब फास्ट होती है, उमंग भी आता है और ऑर्गेनाइज्ड भी हो जाता है।
जब डेट निर्धारित हो जाती है।
और फिर हाँ, पर पर्पस भी होता है। डेट फिक्स हो गया ना, अब पर्पस है कि जाना है। तो बाबा कहते हैं तो इसकी भी डेट बनाओ। डेट बना सकते हो ना? बाप तो कहते हैं कि आप बनाओ, अब बाप कहते हैं आज ही बनाओ, डेट बताओ, कौन सी डेट चाहिए, किसकी डेट, डेट तो बताओ किसकी डेट। नगाड़ा बजाने का मतलब एवर रेडी, पूरा रेडी नहीं, एवर रेडी, वो भी फर्क है पूरा रेडी में। एवर रेडी, ऑलवेज ही जिसका कार्य अप टू डेट होता है ना, जैसे हम रेडी होता है तो तब हम देखते हैं कि ये कुछ खराब तो नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, ये सब ठीक है। तो ऑलवेज ही जिसके हर चीज अप टू डेट है। तो बाबा कहते हैं, बाप कहते हैं आज ही बनाओ। आज अभी हम योग करेंगे ना, सब अपना अपना संकल्प ले ले कि इस डेट तक ये स्थिति हो जाएगी, ठीक है। तो आप बाप कहते हैं आज ही बनाओ। कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस की डेट फिक्स किया है ना, और यह इसकी भी कॉन्फ्रेंस करो, करो ना। विदेशी क्या समझते, डेट फिक्स हो सकती है? डेट फिक्स करेंगे हाँ या ना? पूछ रहे बाबा, डेट फिक्स करेंगे हाँ या ना?
हाँ जी।
देखो सब कुछ नहीं बोला ना। अच्छा, दादी जानकी के साथ राय करके करना, विदेशी को बोला। अच्छा, राजस्थान के सेवाधारी, बहुत अच्छा सेवा का चांस राजस्थान को मिला। राजस्थान का जैसा नाम है राजस्थान, तो राजस्थान से राजे क्वालिटी, क्वालिटी वाले निकालो, प्रजा नहीं, राजघराने के राजे निकालो।
तब जैसा नाम है राजस्थान वैसा ही जैसा नाम वैसे सेवा की क्वालिटी निकलेगी। है कोई छिपे हुए राजे लोग या अभी बादलों में है? वैसे जो बिजनेसमैन है उन्हों की सेवा पर विशेष अटेंशन दो। राजस्थान में बिजनेस ग्रुप ज्यादा है ना, ये मिनिस्टर और मिनिस्टर बदलते ही रहते हैं तो, लेकिन बिजनेसमैन बाप से भी बिजनेस करने में आगे बढ़ सकते हैं। और बिजनेसमैन की सेवा करने से उनकी परिवार की माताएं भी सहज आ सकती है। अकेली माताएं नहीं चल सकती है। देखो ये राजस्थान जो है ना बिजनेस में मास्टर है, माहिर है, मतलब उनका वो संस्कार है, इसलिए राजस्थानी ज्यादा और पूरे वर्ल्ड में इतना ज्यादा विदेश में जाते नहीं, वो यहीं से बिजनेस इतना अच्छा करते। बाकी जॉब वाले होते हैं ना तो ज्यादातर पंजाबी है, गुजराती है, बहुत जगह फैले हुए हैं। ऐसे थोड़ा सा स्टैटिस्टिक्स है। तो बाबा जैसे कह रहे हैं ना कि बिजनेस में होशियार है, तो बाबा कह रहे बिजनेसमैन बाप से भी बिजनेस में आगे बढ़ सकते हैं और बिजनेसमैन की सेवा करने से उनकी परिवार की माताएं भी सहज आ सकती है। अकेली माताएं नहीं चल सकती है, लेकिन अगर घर का स्तंभ आ जाता है ना तो परिवार आप ही धीरे धीरे बढ़ता जाता है। इसलिए राजस्थान को राजे क्वालिटी निकालनी है। ऐसे कोई नहीं है ऐसा नहीं कहो, मतलब इस तरह की राजे क्वालिटी की आत्माएं निकालो सेवा को। लेकिन बाबा देखो बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, थोड़ा ढूंढना पड़ेगा। <laughs> ठीक है, बहुत है जीके में बिजनेस ग्रुप। बाबा कहते हैं ढूंढना पड़ेगा, लेकिन है थोड़ा सा उन्हों के पीछे समय देना पड़ता है। बिजी रहते हैं ना, कोई ऐसी विधि बनानी पड़ती है जो वह नजदीक आए। बाकी अच्छा है, सेवा का चांस लिया, हर एक का जोन लेता है, ये बहुत अच्छा नजदीक आने और दुआएं लेने का साधन है। हर कोई को सेवा की, ये जो सेवा की स्टाइल भी जो चली है ना अभी तक जो चल रही है कि दिल्ली सेवा का टर्न है, और ये ये उस समय से शुरू हुआ जब से डायमंड हॉल बना था। तो क्योंकि अब इतने बड़े यज्ञ को चलाना, पच्चीस हजार की कैपेसिटी वाले को चलाना, मतलब हजार तो सेवाधारी चाहिए, रेगुलर खर्चे भी कितने हो जाते। तब फिर दादी ने ये वाला स्टाइल चलाया कि जिनकी भी सेवा का टर्न है वो पूरी सेवा करे। ये तो चाहे आप लोगों को सब देखे या नहीं देखे, जाने या नहीं जाने, लेकिन जितनी अच्छी सेवा होती है तो दुआएं स्वतः निकलती है और वह दुआएं पहुंचती बहुत जल्दी है। दिल की दुआएं है ना तो दिल में जल्दी पहुंचती है। बाप दादा तो कहते हैं सबसे सहज पुरुषार्थ है सबसे सहज पुरुषार्थ है
दुआएं देना, दुआएं लेना।
दुआएं दो और दुआएं लो। हर बात में बहुत अच्छा कर देगा ये, बहुत अच्छा है, बहुत समझदार है। दुआएं फ्यूचर के लिए मत दो, बहुत अच्छा है ये दो, बहुत अच्छा हो जाएगा नहीं, आपका बहुत अच्छा बिजनेस है ये दो। तो बाबा कहते हैं दुआएं दो और दुआएं लो। दुआएं दो तो इजी है, दुआएं लो ये भी इजी है। <laughs> हाँ, ये भी इजी है, दुआएं लेना नहीं है। देखो नहीं बोल रहे ना, तो फिर तो फॉर्मूला उल्टा होना चाहिए बाबा, दुआएं दो इजी, दुआएं लो डिफिकल्ट। <laughs> हाँ, जब दुआएं देने का संस्कार होगा ना, हम कर्ज देते हैं तो कर्ज मिलता है। तुम तो ऐसे ही हो, तुम तो यही हो, तुम कभी सुधरने वाले नहीं हो, तो हमको भी मिलता है। देंगे वही मिलेगा, और जो मिलेगा वो फिर देंगे। तो एक अगर इजी है तो दूसरा इजी है ही, ये बाबा कह रहे हैं। तो बाबा कहते हैं सबसे सहज पुरुषार्थ है दुआएं दो और दुआएं लो। दुआओं से जब खाता भर जाएगा तब भरपूर खाते में माया भी डिस्टर्ब नहीं करेगी, जमा का बल मिलता है। राजी रहो और सबको राजी करो, हर एक के स्वभाव का राज जानकर राजी करो। ऐसे नहीं कहो यह तो है ही नाराज, तो आप स्वयं राज को जान जाओ, उसकी नब्ज को जान जाओ, फिर दुआ की दवा दो। भाई उसको बहुत ना हर चीज प्रॉम्प्ट चाहिए, उसका राज जान गए वैसे करो तो सहज हो जाएगा। ठीक है ना राजस्थान, राजस्थान की टीचर्स उठो, सेवा की मुबारक हो। तो सहज पुरुषार्थ करो, दुआएं देते जाओ, लेने का संकल्प भी नहीं करो, देते जाओ। तो सिर्फ देने का संकल्प करो तो मिल जाएगा। ठीक है, जो कहता है ना मिलना मुश्किल है क्योंकि देना मुश्किल हो जाता है। भाई इससे तो ना मेरा निकलता ही नहीं है, इससे तो, इसके प्रति तो मेरी शुभ भावना निकलती नहीं है। ऐसी कोई आत्माएं हैं अगर लाइफ में? <laughs> बाबा कहते दुआएं दो, लेने का संकल्प नहीं करो, देना ही लेना है। ठीक है ना, ऐसा है ना, दाता के बच्चे हैं ना, कोई दे तो दे, नहीं दाता बन के देते जाओ तो आप ही मिलेगा। अच्छा, जो इस कल्प में पहली बारी आए हैं वह हाथ उठाओ।
आधे पहले वाले होते हैं, आधे नए आते हैं। अच्छा, पीछे वाले किनारे में बैठे हुए सभी सहजयोगी हो, किनारे में बैठे वाले। हाँ वर्षा बहन, सहज योगी हो, सहज योगी, योगी हो तो एक, एक हाथ उठाओ, किनारे वाले। <laughs> सहज योगी, हाँ कितना है बाबा से प्यार। आज हम करेंगे वैसा योग, बहुत मजा आएगा। विदाई के समय बाप दादाओं को रथ यात्राओं का समाचार सुनाया। चारों तरफ का यात्राओं का समाचार समय प्रति समय बाप दादा के पास आता रहता है। अच्छा, सब उमंग उत्साह से सेवा का पाठ बजा रहे हैं। भक्तों को दुआएं मिल रही है और जिन भक्तों की भक्ति पूरी हुई, ये रथ यात्राएं निकाली गई थी उस समय। सेवा का स्टाइल बहुत था इस तरह का, जैसे वो प्रोसेशन निकालते हैं ना, तो ऐसे रथ यात्रा निकाली। तो भक्तों की भक्ति पूरी हुई, उन्हों को बाप का परिचय मिल जाएगा और परिचय वालों से जो बच्चे बनने होंगे वह भी दिखाई देते रहेंगे। बाकी सेवा अच्छी चल रही है और जो भी साधन बनाया है वह साधन स-, अच्छा सबको आकर्षित कर रहा है। अभी रिजल्ट में कौन-कौन किस-किस कैटेगरी में निकलता है वो मालूम पड़ जाएगा। लेकिन भक्तों को भी आप सबकी नजर दृष्टि मिली, परिचय मिला, ये भी अच्छा साधन है। क्या करते थे, ट्रक होता था, एक ट्रक को सजाते थे पूरा और उसमें सारा मतलब 7 डेज का कोर्स, और फिर वो ट्रक को सजाकर स्ट्रीट्स पे जा लेकर जाते थे। वो तो खाली, वो तो चलो कहीं कहीं होगा, पर जैसे ये वाले, हाँ हाँ, मतलब कभी कभी वैसे होता, तो इस तरह के भी किए थे। तो ये भी अच्छा साधन है। अब आगे बढ़कर इन्हों की सेवा कर आगे बढ़ाते रहना। जो भी ये रथ यात्रा में सेवा कर रहे हैं, अथक बन सेवा कर रहे हैं, उन सभी को याद प्यार। बहुत सारी थी उस समय लगी थी, नहीं काफी सारा भी था और भी थे, ऐसे अलग अलग स्टाइल निकालते थे, क्योंकि ये तो 18 जनवरी की मुरली है ना, तो मतलब शिवरात्रि तो बाद में आती है, तो पहले वाली है। तो उन सभी को याद प्यार, बाप दादा सभी को देखते रहते। ऐसे जैसे जो भी ये कैंपेन्स निकलते, अब जैसे ये नशा मुक्ति का अभियान निकाला, तो उसके कारण, और वो भी गवर्नमेंट से मिलके कई वैन की ऑफर आई कि भाई ये हमारी वैन आप परमानेंट रखो, क्योंकि इसमें इतना अच्छा आप ये काम करते हो, लोगों की इतना नशा छुड़ा देते हो। तो ऐसी सेवा तो बहुत फायदा भी होता है। बाप दादा सभी को देखते रहते और सफलता तो जन्म सिद्ध अधिकार है ही। अच्छा, मॉरिशस में अपने ईश्वरीय विश्वविद्यालय को national unity award prime minister द्वारा मिला।
मॉरिशस में वैसे भी वीआईपी का कनेक्शन अच्छा चल रहा है, वहां का प्राइम मिनिस्टर के साथ बहुत अच्छा। उन दिनों मैं वहीं थी, मॉरिशस सेवा पे गई हुई थी, ये न्यू मिलेनियम में। तो कुछ भी प्रोग्राम होता है ना छोटा सा, हमने देखा सेंटर पे दस पंद्रह का कोई ऐसा था, प्राइम मिनिस्टर को बुला लिया। <laughs> एक बीच में प्रोग्राम रखा था न्यू मिलेनियम में, तो प्राइम मिनिस्टर आ गए उद्घाटन करने। वो बहुत अच्छा कनेक्शन है प्राइम मिनिस्टर के साथ, तो प्रभाव भी अच्छा है, इसलिए गुप्त सेवा का फल मिला है और सभी को खास मुबारक। अच्छा, ऐसे देश विदेश के चारों ओर के बाप दादा के अति समीप, अति प्यारे और न्यारे बाप दादा देख रहे हैं कि सभी बच्चे लगन में मगन हो, लवलीन स्वरूप में बैठे हुए हैं, सुन रहे हैं और मिलन के झूले में झूल रहे हैं। दूर नहीं है लेकिन नयनों के सामने भी नहीं है, सामने भी नहीं, समाये हुए हैं। तो ऐसे सम्मुख मिलन मनाने वाले और अव्यक्त रूप में लवलीन बच्चे सदा बाप समान त्याग, तपस्या और सेवा का सबूत दिखाने वाले सपूत बच्चे, सदा एकाग्रता की शक्ति द्वारा विश्व का परिवर्तन करने वाले विश्व परिवर्तक बच्चे, सदा बाप समान तीव्र पुरुषार्थ द्वारा उड़ने वाले डबल लाइट बच्चों को बाप दादा का बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते।
हम रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों को रूहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों के रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, प्यारा बाबा, थैंक यू बाबा, वाह बाबा वाह।
बाबा thank you बाबा बाबा।
वरदान है श्वासोश्वास याद और सेवा के बैलेंस द्वारा ब्लेसिंग प्राप्त करने वाले सदा प्रसन्न चित्त भव। श्वासोश्वास याद और सेवा के बैलेंस द्वारा ब्लेसिंग प्राप्त करने वाले सदा प्रसन्न चित्त भव। जैसे अटेंशन रखते हो कि याद का लिंक सदा जुटा रहे, वैसे सेवा में भी सदा लिंक जुटा रहे। श्वासोश्वास याद और श्वास श्वासोश्वास सेवा हो, इसको कहते हैं बैलेंस।
इस बैलेंस से सदा ब्लेसिंग का अनुभव करते रहेंगे और यही आवाज दिल से निकलेगा कि आशीर्वादों से पल रहे हैं, मेहनत से युद्ध से छूट जाएंगे। क्या, क्यों, कैसे, इन प्रश्नों से मुक्त हो सदा प्रसन्नचित्त रहेंगे। फिर सफलता जन्म सिद्ध अधिकार के रूप में अनुभव होगी। अच्छा, स्लोगन है, बाप से इनाम लेना है तो स्वयं से और साथियों से निर्विघ्न रहने का सर्टिफिकेट साथ हो। स्वयं से और साथियों से निर्विघ्न रहने का सर्टिफिकेट कि ये कभी भी प्रॉब्लम करने वाली आत्मा नहीं है, तो ये सर्टिफिकेट चाहिए अगर बाबा से इनाम चाहिए तो। अच्छा जी, ये थी। तो क्या धारण करना है? त्याग, तपस्या और सेवा। तो एक है त्याग, जो बाबा ने कहा एवर त्याग साधनों का साधन होते हुए फिर भी त्याग। तो एक है साधन, ये त्याग साधन होते हुए साधना अटल रहना, और फिर ये संकल्प की सृष्टि। तो तीन बार तीन क्वालिटीज त्याग की की है, फिर भी वो यूज नहीं कर रहे, और फिर अब उसको सेवा में यूज करना। और फिर तीसरा दूसरा है एवर रेडी। एवर रेडी किसे बाबा कहते हैं?
जब सबका सिमटा हुआ होगा, समेटा हुआ होगा।
हम्म, ऑलवेज इधर से मोह जीत, ये पेपर में पास, एवर रेडी अंदर। तो रेडी नहीं, बाबा ने कहा एवर रेडी चाहिए। ओके जी, तो ये होमवर्क पूरे हफ्ते हम करेंगे। त्याग, देखो कितना मैं त्याग कर सकती हूँ, है तो भी त्याग, इसको कहेंगे त्याग। अच्छा जी, अभी हम फिर योग भी करेंगे।